मेवाड़ के गुहिल वंश का नेक्स्ट इंपोर्टेंट राजा rana lakha सिंह। rana lakha सिंह का रूलिंग टाइम तेरह सौ बयासी से चौदह सौ इक्कीस ईस्वी के बीच में होता है। rana lakha के शासनकाल में मेवाड़ में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होती है जिनको एक एक करके हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले rana lakha के शासनकाल में चांदी का उत्पादन जावर की खानों से स्टार्ट हो जाता है। तो इसको लेकर के क्वेश्चन आ जाएगा कि मेवाड़ के कौन से राजा के शासनकाल में जावर से चांदी का उत्पादन स्टार्ट हो चुका था, तो इसका आंसर आएगा rana lakha सिंह। नेक्स्ट है पिछोला झील। rana lakha के शासनकाल में एक बंजारे ने पिछोली गांव में पिछोला झील का निर्माण करवाया था और इस पिछोला झील के तट के ऊपर ही नटनी का चबूतरा स्थित है। तो इसको लेकर के क्वेश्चन आ जाएगा कौन सी झील के किनारे पर नटनी का चबूतरा स्थित है या कौन से राजा के शासनकाल में पिछोला झील का निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट है कुंभाहाड़ा। कुंभाहाड़ा की इतिहास को जानने के लिए पहले आप थोड़ी सी बैकग्राउंड में हम देखेंगे। rana lakha की शादी होती है बूंदी की एक राजकुमारी के साथ में। बूंदी की राजकुमारी को जब मेवाड़ लाया जाता है तो rana lakha उनसे क्वेश्चन करते हैं कि आपको मेवाड़ कैसा लगा। बूंदी की राजकुमारी बोलती है कि मेवाड़ अच्छा है पर बूंदी जितना अच्छा नहीं है। तो rana lakha प्रतिज्ञा कर लेते हैं कि हम जाकर के बूंदी को जीत करके आएंगे और बूंदी को मेवाड़ के अंडर रखेंगे, अधिकार में रखेंगे। तो उनको समझाया जाता है कि अभी हमारे बूंदी के साथ में अभी अभी रिश्ते बने हैं और उनके अगर ऊपर अगर हम आक्रमण करते हैं तो ये गलत होगा। इसलिए उनको बोला जाता है कि हम एक नकली दुर्ग बना देते हैं, बूंदी का नकली दुर्ग, उसको आप जीत लीजिए, जिससे आपकी प्रतिज्ञा भी कंप्लीट हो जाएगी और हमारे जो रिश्ते हैं वो भी बने रहेंगे। rana lakha जब इस नकली दुर्ग के ऊपर आक्रमण करता है तो इधर से भी, उस नकली दुर्ग से भी उनके ऊपर आक्रमण होता है और देखा जाता है कि ये कौन है। तो बूंदी की जो राजकुमारी जो मेवाड़ आई थी उनके साथ में उनका एक भाई आता है और उस भाई का नाम होता है कुंभाहाड़ा, और फिर इस युद्ध में कुंभाहाड़ा शहीद हो जाते हैं। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि नक-, बूंदी के नकली दुर्ग को बचाते हुए कौन शहीद हो गया था, कौन वीर गति को प्राप्त हुआ था, तो उनका नाम था कुंभाहाड़ा। नेक्स्ट नेम है हंसाबाई, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आगे मेवाड़ का जो भी इतिहास हम पढ़ेंगे उसमें इनका काफ़ी ज़्यादा रोल रहेगा। हंसाबाई जो थी वो मारवाड़ राज्य से बिलोंग करती थी। मारवाड़ के राजा थे राव चुंडा। राव चुंडा की बेटी थी हंसाबाई और हंसाबाई का भाई था रणमल, मतलब राव चुंडा का बेटा था रणमल। वैसे तो राव चुंडा के और भी बेटे थे, लेकिन मेवाड़ के इतिहास में रणमल का काफ़ी रोल रहेगा, तो हम रणमल के बारे में देख लेते हैं। हंसाबाई का जो शादी का प्रपोजल है वो लाखा के बड़े बेटे चुंडा के लिए भेजा जाता है। लाखा का सबसे बड़ा बेटा होता है चुंडा, इसके लिए भेजा जाता है कि हंसाबाई की शादी करने के लिए लोग आते हैं चुंडा के साथ में। लेकिन लाखा को गलती से ये लगता है कि मेरे लिए रिश्ता आया है, मेरे लिए नारियल लेकर के आए हैं मारवाड़ के लोग। जब मार लाखा को ये बात पता चलती है तो लाखा बोलते हैं कि भाई बूढ़े को ओल्ड एज में उनको कौन बेटी और नारियल देगा। तो मारवाड़ वाले बोलते हैं आपके साथ शादी कर देंगे, सिर्फ एक शर्त है कि आपसे और हंसाबाई से जो बच्चा होगा वो ही आने वाले टाइम में मेवाड़ का राजा बनेगा। अब बात जब ये चुंडा को पता चलती है कि मैं बड़ा बेटा हूँ, मेरी वजह से इस शादी में परेशानी आ रही है, तो चुंडा ये प्रतिज्ञा करते हैं कि ना मैं और ना ही मेरी आने वाली पीढ़ी कभी भी मेवाड़ की चित्तौड़ के राजा नहीं बनेंगे और हम हमेशा एक संरक्षक के रूप में काम करेंगे चित्तौड़ के।
तो इसलिए हंसाबाई की और लाखा की शादी हो जाती है और उनसे बच्चा होता है जिसका नाम होता है मोकल। अब चुंडा ने जब ये प्रतिज्ञा की, इसलिए उनको मेवाड़ का भीष्म बोला जाता है कि उन्होंने अपने पिता के लिए, अपने छोटे भाई के लिए मेवाड़ का राज्य का त्याग दिया। हालांकि वो बड़े बेटे थे, अगर रूल के अकॉर्डिंग चला जाता तो उन्हीं को राजकाज मिलता, तो इसलिए चुंडा को मेवाड़ का भीष्म बोलते हैं। अब चुंडा ने प्रतिज्ञा की थी तो उनको कुछ विशेष अधिकार दिए गए, जैसे कि मेवाड़ के सोलह प्रथम श्रेणी के ठिकाने थे, जिसमें चार ठिकाने जो हैं वो चुंडा को दे दिए गए, जिसमें सलूम्बर, बेगू, आमेर, देवगढ़। इसके अलावा ये बोला गया कि जब भी मेवाड़ का राजा राजधानी में नहीं रहेगा तो ये जो चुंडा है और उनकी जो पीढ़ियां होंगी उनके पास ये अधिकार रहेगा कि आप मेवाड़ का राजकाज संभालेंगी। जब भी मेवाड़ की कहीं सेना जाएगी तो उसका जो अग्रभाग होता है जिसको हरावल बोलते हैं उसको लीड हमेशा चुंडा करेंगे। इसके अलावा मेवाड़ का उत्तराधिकारी चुनने में चुंडा का काफ़ी बड़ा रोल रहेगा और मेवाड़ का उत्तराधिकारी और उसका राज्याभिषेक करने में काफ़ी बड़ा रोल रहेगा। तो ये कुछ विशेष अधिकार दिए जाते हैं चुंडा को और उनकी आने वाली पीढ़ी को। अब लाखा की डेथ हो जाती है और लाखा की डेथ होने के बाद में जैसे कि प्रतिज्ञा थी, जैसे कि वादा वचन किए गए थे, उसके अकॉर्डिंग मोकल राजा बन जाता है। मोकल की जो एज है, उम्र है, वो काफ़ी छोटी होती है और 1421 से 1433 एडी के बीच में मोकल ने राजकाज मोकल करता है। तो मोकल की जो एज है वो छोटी होती है, तो चुंडा जो जो उनके बड़े भाई थे वो उनके फर्स्ट संरक्षक के रूप में काम करते हैं। लेकिन हंसाबाई को चुंडा के ऊपर शक होता है कि चुंडा यहाँ का राज हथियाना चाहते हैं, इसलिए वो कभी भी मेवाड़ को छोड़ करके नहीं जाते हैं। जब ये बात चुंडा को पता चल जाती है तो वो मेवाड़ को छोड़ करके मालवा की तरफ चले जाते हैं। अब मोकल का दूसरा संरक्षक कौन बनेगा? तो हंसाबाई को अपने भाई की याद आती है रणमल की, और वो रणमल को मारवाड़ से बुलाते हैं और रणमल जो है वो आकर के मोकल का दूसरा संरक्षक बनता है। तो ये क्वेश्चन उठ जाएगा कि मोकल के फर्स्ट संरक्षक के रूप में काम किसने किया? चुंडा ने। सेकंड संरक्षक के रूप में काम किसने किया? रणमल ने। मारवाड़ का कौन सा ऐसा राजा हुआ जिसने मोकल के संरक्षक के रूप में काम किया? तो उसका नाम आएगा रणमल। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब मोकल ने कुछ इंपॉर्टेंट काम करवाए अपने शासनकाल में, जैसे कि उन्होंने एक तो एकलिंग जी का मंदिर जो बनवाया था बप्पा रावल ने, उसका परकोटा बनवाया। दूसरा उन्होंने समिधेश्वर मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया। ये जो समिधेश्वर मंदिर है इसको त्रिभुवन नारायण मंदिर के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि जो परमार वंश का जो भोज राजा था उसकी उपाधि थी त्रिभुवन नारायण, और उसी के बेसिस पर इस मंदिर का निर्माण करवाया, जिसको बाद में समिधेश्वर मंदिर से नाम से जाने जाने लगा और इसका मोकल ने पुनर्निर्माण करवाया था। मोकल ने अपने भाई बाघ सिंह की याद में बागेला तालाब का निर्माण करवाया। इसके अलावा चित्तौड़ में द्वारकाधीश मंदिर का निर्माण करवाया और एक उनकी रानी थी गोराम्बिका, उनकी याद में उन्होंने एक बावड़ी का निर्माण भी करवाया। उन्होंने इस बावड़ी का निर्माण करवाया, ये बात पता चलती है श्रृंगी ऋषि अभिलेख में।
अब 1433 के समय में गुजरात के राजा हैं अहमद शाह, वो आक्रमण कर देते हैं मेवाड़ के ऊपर और उसी को जीतने के लिए, उस युद्ध का सामना करने के लिए जो mokal है वो अपनी सेना के साथ में झीलवाड़ा राजसमंद में अपना कैंप लगाते हैं और वहाँ पर उनकी सेना के ही कुछ लोग, चाचा मेरा महपा पवार जो है वो mokal के ऊपर आक्रमण कर देते हैं और mokal की हत्या कर देते हैं। तो 1433 में mokal की हत्या हो जाती है और mokal की हत्या होने के बाद में उनकी रानी होती है कमलावती, वो अहमद शाह का सामना करती है और फिर अहमद शाह वापस गुजरात चले जाते हैं। इस प्रकार से जो मेवाड़ है उसके ऊपर आक्रमण नहीं हो पाता है। अब mokal की मृत्यु हो गई। mokal के बेटे हैं कुंभा। कुंभा का शासनकाल 1433 से 1468 एडी के बीच में। कुंभा काफ़ी इंपॉर्टेंट है मेवाड़ के इतिहास में, तो इनको लेकर के हम बेसिक जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो सब कुछ यहाँ पर क्लियर करेंगे। कुंभा के फादर का नाम mokal और माता का नाम था सौभाग्यवती परमार। ये आपको ध्यान में रखना है, एग्जाम में काफ़ी पूछ लिए जाते हैं जो जो हमारे इतिहास के इंपॉर्टेंट राजा हुए हैं उनके बारे में। अब कुंभा जब राजा बनता है तो कुंभा की भी अपने पिता की तरह उम्र जो है वो ज़्यादा नहीं होती है, छोटी उम्र होती है, इसलिए उनके संरक्षक के रूप में जो mokal की मदर होती है हंसाबाई, उनको फिर से अपने भाई की याद आती है रणमल की, और वो रणमल को वापस बुलाती है मारवाड़ से कि आप आइए, दोबारा से हमें आपकी ज़रूरत है। और रणमल यहाँ पर अपने परिवार के साथ में मेवाड़ आता है और कुंभा को सहायता देता है। अब हमने ये देखा कि कुंभा के पिता mokal को मार दिया था चाचा मेरा महपा पवार और एका ने मिलकर के, तो कुंभा जो है वो रणमल के साथ में मिलकर के, कुंभा रणमल के साथ में मिलकर के और भीलों के साथ में मिलकर के चाचा और मेरा को तो मार देता है, लेकिन महपा पवार और एका जो है वो मालवा की तरफ चले जाते हैं और मालवा के जो राजा हैं महमूद खिलजी उस टाइम वो उनको अपने यहाँ पर शरण दे देते हैं। अब क्या होता है कि जैसे ही कुंभा राज का संभालने लग जाते हैं, मेवाड़ के लोग बोलने लग जाते हैं रणमल को कि आप वापस अपने मारवाड़ चले जाइए। लेकिन रणमल की एक महिला मित्र होती है जिसका नाम है भारमली, वो उनके साथ में अपने, उनके सामने अपनी फीलिंग्स व्यक्त करते हैं कि भाई मैं कुंभा को मार दूंगा और मेवाड़ को भी अपने अंडर कर लूंगा। अब भारमली जो है ये सारी बात हंसाबाई को बता देती है। अब हंसाबाई को लगता है कि ये तो गलत हो रहा है और यहाँ पर जब रणमल को चुंडा का भाई राघवदेव, mokal का बड़ा भाई चुंडा और चुंडा का एक भाई राघवदेव, रणमल और राघवदेव के बीच में क्लैश चलता है, युद्ध हो जाता है, झगड़ा हो जाता है। रणमल को बोला जाता है कि वापस जाइए, रणमल बोलता है वापस नहीं जाऊंगा मारवाड़। तो रणमल जो है वो राघवदेव को मार देता है, जिससे हंसाबाई का जो और ज़्यादा भारमली की कही हुई बातों पर विश्वास होने लग जाता है। और फिर हंसाबाई को दोबारा से याद आते हैं चुंडा जी। वो चुंडा जी को बोलते हैं कि आप आइए और दोबारा से अपना जो मेवाड़ है वो संकट में है और इसको संभालिए। चुंडा जी वापस आते हैं और फिर भारमली के साथ में मिल करके रणमल को मार दिया जाता है चुंडा के द्वारा। और जब चुंडा का, सॉरी, रणमल का बेटा होता है यहाँ पर मेवाड़ में ही, क्योंकि हमने ये शुरुआत में देखा कि रणमल अपने पूरे परिवार के साथ में मेवाड़ आ जाता है, तो राव जोधा उनका बेटा होता है। जब राव जोधा को ये पता चलता है कि मेरे पिता को मार दिया गया, तो वो अपने साथियों के साथ में यहाँ से भाग जाता है और बीकानेर में काहुनी नामक जो जगह है, गांव है, वहां पर जा करके शरण लेता है। उस समय मारवाड़ की जो राजधानी थी मंडोर, उसको भी जो चुंडा है या फिर कुंभा आप बोल सकते हो, अपने अंडर कर लेता है। बहुत लंबे समय तक मेवाड़ और मारवाड़ के बीच में युद्ध चलता रहता है और फिर चौदह सौ तिरपन में आवड़ बावड़ की संधि हो जाती है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि आवड़ बावड़ की संधि किसके बीच में होती है, तो मेवाड़ की तरफ से कुंभा होता है और मारवाड़ की तरफ से होता है राव जोधा, दोनों के बीच में आवड़ बावड़ की संधि हो जाती है। दूसरा हम देखते हैं कि कुंभा के टाइम में हमने देखा चाचा और मेरा, महपा पंवार और एका, जिन्होंने मिल करके mokal को मारा था और mokal थे कुंभा के पिता। तो चाचा और मेरा को तो मार दिया था mokal ने, सॉरी कुंभा ने, और महपा पंवार और एका चले जाते हैं मालवा की तरफ। अब कुंभा बोलते हैं मालवा के राजा को कि इनको मुझे सौंप दो क्योंकि इन्होंने मेरे पिता की हत्या की है। तो जो कहाँ के राजा, मालवा के राजा महमूद खिलजी मना कर देते हैं कि मेरी शरण में मैं आपको नहीं सौंपूंगा। तो फिर इसी बात के ऊपर कुंभा के ऊपर, कुंभा के और महमूद खिलजी के बीच में, जो मालवा का राजा है उसके बीच में सारंगपुर का युद्ध हो जाता है चौदह सौ सैंतीस एडी में। इस युद्ध में, इस युद्ध में जीत होती है कुंभा की, और कुंभा इस जीत के उपलक्ष्य में ही यहाँ पर विजय स्तंभ का निर्माण करवा देता है चित्तौड़ में। ये जो विजय स्तंभ है इसके बारे में आप बेसिक फैक्ट हम याद करेंगे यहाँ पर, क्योंकि हमारे एग्जाम में डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन उठते हैं। जो विजय स्तंभ है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये नौ मंजिला है। नौ मंजिला है, एक सौ बाईस फीट ऊंचा है, तीस फीट चौड़ा है। विजय स्तंभ में विष्णु भगवान की बहुत बड़ी मूर्ति लगी हुई है, इसलिए इसको विष्णु ध्वज नाम से, विष्णु की सवारी होती है गरुड़, इसलिए इसको गरुड़ ध्वज के नाम से भी, मतलब ये इसके अदर नेम है, दूसरे नाम है। मूर्तियों का अजायब घर के नाम से जानते हैं, एनसाइक्लोपीडिया ऑफ इंडियन स्कल्पचर के नाम से भी जानते हैं विजय स्तंभ को। जो विजय स्तंभ के आर्किटेक्ट हैं उनका नाम है जैता, नापा, पोमा और पूंजा, और इनके नाम, ये नौ मंजिला है विजय स्तंभ, इसकी पांचवी मंजिल के ऊपर इनके आर्किटेक्ट के नाम लिखे हुए हैं। एक बार विजय स्तंभ के ऊपर बिजली गिर गई थी, आकाशीय बिजली, जिसकी वजह से खंडित हो गया था, इसलिए इसका पुनर्निर्माण करवाया था मेवाड़ के राजा स्वरूप सिंह ने। ये आपको ध्यान में रखना है। नौ मंजिला है, इसकी जो तीसरी मंजिल है उसके ऊपर अल्लाह शब्द लिखा हुआ है नौ बार अरबी भाषा में। ये ध्यान रखने, सारे के सारे फैक्ट्स एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब हमने देखा कि नौ मंजिला है, सभी मंजिलों के ऊपर जो मूर्तियां हैं वो लगी हुई हैं, इसलिए तो विजय स्तंभ को मूर्तियों का अजायब घर कहते हैं ना। लेकिन आठवीं मंजिल ऐसी है जहां पर कोई भी मूर्ति नहीं है। ये जो विजय स्तंभ है इसकी प्रशस्ति भी है। प्रशस्ति में क्या अंतर होता है और अभिलेख में क्या अंतर होता है? पत्थर के ऊपर दोनों चीज लिखाई होती है, लेकिन जब किसी शासन के ऊपर, किसी वंश के ऊपर कोई बात लिखी हो तो उसको तो आप बोल सकते हो अभिलेख, लेकिन किसी राजा स्पेशल के ऊपर कोई चीज लिखी हुई हो तो उसको बोलते हैं प्रशस्ति।
तो ये जो विजय प्रशस्ति है, विजय स्तंभ प्रशस्ति, इसको लिखा था अत्रि और महेश ने। अत्रि मुख्य और इसका बेटे हैं महेश। अब कर्नल जेम्स टोड ने विजय स्तंभ की तुलना की है कुतुब मीनार से, फर्ग्यूसन ने तुलना की है रोम के टार्जन टावर से। ये जो विजय स्तंभ है इसको प्रतीक के रूप में भी यूज किया जाता है, जैसे राजस्थान पुलिस में इसको प्रतीक, राजस्थान पुलिस में जो भी कैंडिडेट शामिल होते हैं उनके जो बैज लगे होते हैं कंधे पर, वहां पर इसको प्रतीक के रूप में यूज किया जाता है। राजस्थान बोर्ड की जो किताबें हैं उसमें इसको प्रतीक के रूप में यूज किया जाता है। और अभिनव भारत एक क्रांतिकारी संगठन बनाया गया था वीर सावरकर के द्वारा, उसमें भी इसको एक प्रतीक के रूप में यूज किया गया है। इसके अलावा राजस्थान में बिल्डिंग के ऊपर पहला जो डाक टिकट जारी हुई वो विजय स्तंभ के ऊपर ही जारी हुई थी। तो ये हमने विजय स्तंभ के बारे में देखा। अब हम देख लेते हैं और आस पड़ोस के कुंभा के राजा जिनके साथ में कुंभा के कैसे रिश्ते थे। नागौर में एक राजा था फिरोज खां, उसकी मृत्यु हो जाती है और उसके बाद में उसका बेटा राजा बन जाता है। लेकिन फिरोज खां का भाई जो मुजाहिद खां है वो भी राजा बनना चाहता है, लेकिन जो शम्स खां है फिरोज खां का बेटा, वो कुंभा की शरण में आ जाता है। कुंभा सपोर्ट करता है शम्स खां को और शम्स खां को राजा बना देता है। लेकिन कुछ यहाँ पर उनके बीच में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन साइन किए जाते हैं, जिसमें शम्स खां को बोला जाता है कि आप नागौर के किलों की किले की मरम्मत नहीं करोगे, और भी कुछ उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं। लेकिन शम्स खां कुछ टाइम के बाद में इन चीज़ों को फॉलो करने से, अनुसरण करने से मना कर देता है। जब कुंभा को ये बात पता चलती है तो शम्स खां के ऊपर आक्रमण करते हैं, नागौर के किले को तुड़वा देते हैं। तो ये जो शम्स खां है वो गुजरात के राजा, उस टाइम गुजरात का राजा होता है कुतुबुद्दीन शाह, उसके पास चले जाते हैं। अब देखो गुजरात का राजा के पास चला गया कुंभा का शत्रु, तो एक तरीके से जो गुजरात के पास गया है तो गुजरात साथ देने के लिए तैयार है। इस तरफ हम देख चुके हैं कि मालवा के साथ में भी कुंभा के रिश्ते हैं, बिगड़े हुए हैं। तो गुजरात और मालवा दोनों के राजा जो हैं वो एक संधि कर लेते हैं सोलह चौदह सौ छप्पन एडी में, जिसका नाम है चंपानेर की संधि। और दोनों का एक ही टारगेट होता है कि कुंभा को हराया जाए। मतलब दोनों ये डिसाइड करते हैं कि मालवा, मतलब यहाँ पर चित्तौड़ है तो यहाँ पर मालवा है, तो बोले हम यहाँ से अटैक करेंगे, गुजरात बोला हम यहाँ से करेंगे। और सिरोही एक छोटी सी जगह है, यहाँ पर सिरोही का राजा था सहस्रमल देवड़ा, वो भी इनके साथ मिल जाता है, बोली मैं भी आपका साथ दूंगा। तो इस तरीके से चारों तरफ से, और यहाँ पर नागौर तो था ही, तो एक तरीके से चारों तरफ से घेरने की कोशिश की गई, किसको, आ, कुंभा को। चंपानेर की संधि में गुजरात और मालवा, इनमें ये दो मेजर राज्य थे, तो इनका नाम सामने आता है। चौदह सौ छप्पन में ये संधि हुई, टारगेट था कि कुंभा को हराया जाए। इसी को लेकर के चौदह सत्तावन एडी में बदनौर भीलवाड़ा में एक युद्ध होता है और उसमें भी कुंभा की जीत हो जाती है। उसके बाद में जो कुंभा है वो सिरोही के राजा सहसमल देवड़ा को भी हरा देता है। इसका मतलब ये है कि कुंभा ने अपने टाइम में जितने भी युद्ध लड़े उनमें ज़्यादातर में उनको जीत मिली थी।
अब कुंभा के बारे में कुछ उन्होंने यहाँ पर क्या क्या निर्माण कार्य करवाए मेवाड़ में, ये हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि वीर विनोद एक बुक है, उसके रचयिता हैं कवि राजा श्यामल दास। वो बोलते हैं कि मेवाड़ में चौरासी किले हैं, जिसमें से बत्तीस किलों का निर्माण कुंभा ने करवाया था, जिसमें फर्स्ट है कुंभलगढ़ दुर्ग। कुंभलगढ़ दुर्ग जो है वो मेवाड़ की, कुंभलगढ़ जो है वो मेवाड़ की आपातकालीन राजधानी है राजधानी है। जब भी मेवाड़ को जरूरत पड़ी तब कुंभलगढ़ ने अपना रोल प्ले किया। कुंभलगढ़ दुर्ग में सबसे ऊंची जो ऊंचा जो महल है उसको बोलते हैं कटारगढ़, और इसको मेवाड़ की आंख भी बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर कुंभा बैठ करके पूरे मेवाड़ के ऊपर अपनी नजरें रखता था। कुंभलगढ़ जो प्रशस्ति है उसको लिखा है महेश ने, अत्रि के बेटे महेश ने। और ये जो कुंभलगढ़ प्रशस्ति है इसी में कुंभा की दानवीरता के बारे में बताया गया है और राणा हम्मीर जिसने मेवाड़ में राणा शाखा को स्थापित किया था उसके लिए विषम घाटी पंचानन जो शब्द है उसका भी यूज किया गया है। तो इसके लेकर के क्वेश्चन आ जाएगा कि कौन सी प्रशस्ति में विषम घाटी पंचानन के बारे में लिखा गया है, तो कुंभलगढ़ प्रशस्ति में। ये जो कुंभलगढ़ दुर्ग है वो मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा पर स्थित है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं उन्होंने सिरोही में दो दुर्ग बनाए, जिसमें पहला दुर्ग है मचान दुर्ग जो मेरों पर नियंत्रण करने के लिए, और दूसरा दुर्ग है बसंतगढ़ दुर्ग। इसके अलावा सिरोही में एक दुर्ग का उन्होंने पुनर्निर्माण करवाया था। तो ये क्वेश्चन आ जाएगा कि कौन से किले का पुनर्निर्माण करवाया था कुंभा ने, तो अचलगढ़ दुर्ग का पुनर्निर्माण करवाया था। नेक्स्ट उन्होंने उदयपुर में एक दुर्ग बनाया भोमट दुर्ग, भीलों पर नियंत्रण करने के लिए। तो ये कुछ उन्होंने किलों का निर्माण करवाया, ये आपको ध्यान में रखने हैं। कुछ उन्होंने मंदिर का निर्माण करवाया, टेम्पल का निर्माण करवाया। तो पहला है कुंभ स्वामी मंदिर, तीन जगह बनवाई, चित्तौड़ में, कुंभलगढ़ में और अचलगढ़ में, ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट बनवाया श्रृंगार चंवरी मंदिर, ये वेलाक ने बनवाया था, शांतिनाथ मंदिर के नाम से भी इसको जानते हैं। नेक्स्ट है रणकपुर के जैन मंदिर, जिसको धर्णक सा, एक जैन सेठ हुए धर्णक सा, उन्होंने इसका निर्माण करवाया था। और रणकपुर के जैन मंदिर में सबसे इंपॉर्टेंट जो मंदिर है वो है चौमुखा मंदिर। इस चौमुखा मंदिर में आदिनाथ जी की मूर्ति रखी हुई है और किसी भी कोने से चौदह सौ चौवालीस यहाँ पर पिलर हैं और किसी भी कोने से आप मूर्ति को देखोगे तो आप कोई भी पिलर आपके बीच में नहीं आएगा। तो देखो यहाँ पर क्या शानदार तरीके से यहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बनाया गया है। अब जो rana kumbha थे वो वीणा बजाया करते थे और उनके संगीत गुरु का नाम है, कुंभा के संगीत गुरु का नाम सारंगी व्यास। कुंभा ने बहुत सारी किताबें लिखी जिसमें से सुधा प्रबंध, कामराज रतिसार जो सात भागों में है, संगीत सुधा, संगीत मीमांसा, संगीत राज जो पांच भागों में है। इसके जो पांच भाग हैं उनके नाम है पाठ्य रत्न कोश, गीत रत्न कोश, नृत्य रत्न कोश, वाद्य रत्न कोश और रस रत्न कोश। ये आपको ध्यान में रखना है।
अब कुंभा ने कुछ किताबें कुछ किताबें किन्हीं लोगों ने लिखी, उन किताबों के शॉर्ट नोट्स भी तैयार किए और जो शॉर्ट नोट्स हैं उनको बोलते हैं टीका। जयदेव की किताब गीत गोविंद, उसके ऊपर उन्होंने टीका लिखी जिसका नाम है रसिक प्रिया टीका। सारंगधर की किताब संगीत रत्नाकर, इसके ऊपर भी टीका लिखी। बाणभट्ट की किताब चंडी शतक, इसके ऊपर भी कुंभा ने टीका लिखी थी। कुंभा ने चार नाटक लिखे और इससे पता चलता है कि वो मेवाड़ी, संस्कृत, मराठी और कन्नड़ चार भाषा जानते थे। अब कुंभा खुद ही तो विद्वान थे ही, इसके साथ में अपने दरबार में भी बहुत सारे विद्वानों को शरण देते थे। जैसे कि पहला नाम है कानव्यास। कानव्यास ने किताब लिखी जिसका नाम था एकलिंग महात्म्य, और एकलिंग महात्म्य का जो फर्स्ट पार्ट है, पहला जो चैप्टर है, वो कुंभा ने लिखा था और उसका नाम है राज वर्णन। तो डायरेक्ट या तो कानव्यास की किताब का नाम पूछ लेंगे या पूछ लेंगे कि एकलिंग महात्म्य की जो फर्स्ट चैप्टर कुंभा ने लिखा उसका क्या नाम है, तो उसका नाम है राज वर्णन। नेक्स्ट है मेहाजी। मेहाजी ने तीर्थमाला लिखी। नेक्स्ट है मंडन, और मंडन ने बहुत सारी किताबें लिखी। मंडन ने वास्तुसार, देवमूर्ति प्रकरण, राजवल्लभ, रूप मंडन, कोदंड मंडन, वैद मंडन। वैद मंडन जो थी वो आयुर्वेद से रिलेटेड थी। देखो ये क्या थे, शिल्पकार थे, मतलब ये जो दुर्ग ये सब बनाने का काम करते थे। और रूप मंडन इन्होंने स्कल्पचर के ऊपर जानकारी देने के लिए लिखी। कोदंड मंडन इन्होंने धनुष के बारे में जानकारी देने के लिए लिखी थी, और वैद मंडन आयुर्वेद के बारे में जानकारी देने के लिए। मंडन का भाई नाथा, और नाथा ने बुक लिखी वास्तु मंजरी, और मंडन का बेटा गोविंद, और गोविंद ने किताब लिखी द्वार दीपिका, उद्धार धोरणी, कला निधि, ये इंपॉर्टेंट है, जिसमें मंदिरों के जो शिखर हैं वो कैसे बनाए जाते हैं उसकी जानकारी दी जाती है, और सार समुच्चय लिखी उन्होंने आयुर्वेद के बारे में जानकारी देने के लिए। कुंभा की बेटी रमाबाई, उसको एक टाइटल दे रखा था जिसका नाम है वागीश्वरी। कुंभा के गुरु जिनका नाम हीरानंद मुनि, यह आप नाम आपको ध्यान में रखना है, और एक उनके दरबार में विद्वान थे जिनका नाम था टीला भट्ट। अब इसके अलावा जैन विद्वान भी कुंभा के दरबार में हुआ करते थे। उन जैन विद्वानों का नाम है सोमदेव सूरी, सोमसुंदर सूरी, जयशंकर, भुवन कीर्ति। डायरेक्ट पूछ लेंगे कि कौन-कौन से जैन विद्वान महाराणा कुंभा के दरबार में प्रेजेंट हुआ करते थे, तो ये नाम आपको ध्यान में रखने हैं।